नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे वर्मी कंपोस्ट की संरचना के बारे में, तो जिसमें हम समझेंगे कि इसमें क्या-क्या पोषक तत्व पाए जाते हैं। यदि हम बात करें कि गोबर की खाद जो है एफ वाई एम होती है, जिसे फार्म यार्ड मेन्यूर बोलते हैं, उससे इसमें वर्मी कंपोस्ट में पाँच गुना नाइट्रोजन ज़्यादा होती है, आठ गुना फास्फोरस ज़्यादा होती है और पोटाश ग्यारह गुना ज़्यादा होती है। और मैग्नीशियम की बात करें तो वो तीन गुना ज़्यादा इसमें होती है। और अन्य जो सूक्ष्म तत्व हैं वो संतुलित मात्रा में वर्मी पीएच की बात करें तो इसका जो पीएच है वो 6.8 परसेंट होता है, जो कि जैसा कि हम जानते हैं कि खेती के लिए साढ़े छः से साढ़े सात पीएच अच्छा माना जाता है। पीएच आप जानते होंगे पावर ऑफ हाइड्रोजन, जो कि हमारे खेती में अगर खेती करते हैं तो न्यूट्रल जो होना साढ़े सात, साढ़े छः से साढ़े सात वो सबसे अच्छा माना जाता है। दूसरी बात, इसमें जो नाइट्रोजन है वो पॉइंट फाइव से वन परसेंट तक इसमें नाइट्रोजन होता है और जो फास्फोरस है वो पॉइंट वन फाइव से पॉइंट फाइव होता है। इसमें पोटेशियम जो है पॉइंट ज़ीरो सिक्स से पॉइंट थ्री होता है और जो अगर हम बात करें सोडियम की तो पॉइंट ज़ीरो टू होता है और मैग्नीशियम पॉइंट फोर सिक्स परसेंट इसमें पाया जाता है। तो दोस्तों अगर आप देखेंगे मेरा जो गिलकी का फील्ड है, तो दोस्तों ये देखिए, ये वर्मी कंपोस्ट का जो संरचना है और उसमें जो पोषक तत्व पाए जाते हैं, इसकी वजह से फसल बहुत ही अच्छी होती है और बहुत अच्छा उत्पादन आप प्राप्त कर पाते हैं। ये आप देख रहे हैं मेरी गिलकी की फसल है, डेढ़ माह पुरानी अभी ये फसल है, जनवरी माह में मैंने लगाई हुई थी और इसमें फ्लावरिंग और फ्रूटिंग स्टार्ट हो जा हो चुकी है और शानदार पत्ते हैं, एकदम शानदार फसल वर्मी कंपोस्ट से तैयार हुई है। तो इस तरह की जानकारी यदि आप चाहते हैं तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।